अपने बंगले पे करा रहा है तो कौन सी बड़ी बात है, सिक्योरिटी रीजंस हो सकते हैं, इस तरह की बातें की गई हैं। और ये निजी सवाल है, मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपने भी रिनोवेशन कराई होगी अपने घर की, पैसे तो खर्च हुए ही होंगे थोड़े।
देखिए, खराब तो वो चीज की जा सकती है जो हो। आपने कहा हम छवि खराब कर रहे हैं। बहरहाल मैं देखिए, आज एक कहानी आई है महाराज के महल की कहानी, और ये कोई रेनोवेशन, घर के रेनोवेशन की कहानी नहीं है अमीश जी, ये कहानी मानसिकता के रेनोवेशन की है, ये सोच और सियासत के रेनोवेशन की कहानी है।
जी।
पहले क्या आइडियोलॉजिकल भ्रष्टाचार, congress से नहीं मिलूंगा, congress से मिल गए। फिर वित्तीय भ्रष्टाचार, शराब घोटाला, हवाला घोटाला जिसमें कोर्ट ने राहत नहीं दी, और आज नैतिक भ्रष्टाचार। हलफनामे में क्या लिखा था कि मैं बड़ा बंगला गाड़ी नहीं लूंगा, सामान्य तरीके से रहूंगा उस घर में। अब देखिए, sanjay singh जी ने तो पुष्टि कर दी कि ये खर्च हुआ है, पर उन्होंने तीन बातें कही। एक, उन्होंने कहा कि 80 साल पुराना घर है, छत गिर रही थी। भाई छत को रोकने के लिए डियोर मार्बल लगाना जरूरी है 6 करोड़ का।
जी।
क्या छत को गिरने से रोकने के लिए 8 लाख के पर्दे लगाना, 1 करोड़ के पर्दे लगाना जरूरी है? और मेरे पास जो कागज है अमीश जी, 90 लाख के शावर कर्टन लगे हैं, 1 करोड़ का पीडब्ल्यूडी का कंसल्टेंसी, 1 करोड़ का कंसल्टेंसी है। आप मुझे बताइए कि क्या पीडब्ल्यूडी किसी भी व्यक्ति को 1 करोड़ कंसल्टेंसी के लिए देती है? तो आज सवाल केवल ये नहीं है कि 45 करोड़ खर्च हुए, सवाल ये है कि 45 करोड़ कैसे खर्च हुए।
नहीं, इंटीरियर डिजाइनर होगा शहजाद पूनावाला, आपको आपको आप दिल्ली में रहते हैं, आपको मुझे लगता नहीं ये पता है, इंटीरियर डिजाइनर होते हैं, बड़े बड़े घरों के इंटीरियर डिजाइनर होते हैं, उनकी फीस होती है। 45 करोड़ रुपए कोई खर्च करा तो इंटीरियर डिजाइनर होगा भैया।
हाँ
आपको जानकारी नहीं है, आपने इंटीरियर डिजाइनर वगैरह रखा नहीं है कभी।
अमीश जी, अमीश जी देखिए, हम तो वो लोग हैं जिनके घर में कहाँ इंटीरियर डिजाइनिंग होगी। हमारे घर में एक पलंग होता है, एक बाथरूम होता है, बस हो गया घर। परंतु मैं आपको बताना चाहता हूं, अजय माकन शायद आपने कहा आपके साथ जुड़ने वाले हैं। अजय माकन जी आपको तीन चीजें बताएंगे, हालांकि मेरा राजनीतिक विरोधी है। पहले sanjay singh सांसद का यह बयान कि पीडब्ल्यूडी ने पूर्ण तरीके से ध्वस्त करके नया कंस्ट्रक्शन किया, उस जोन में नया बंगलो 80 साल का कंस्ट्रक्ट करना पुराने को हटाकर, यह अलाउड ही नहीं है। अगर अलाउड है तो पीडब्ल्यूडी बताए किस
अमीश जी, मैं जरा जवाब दे सकता हूं
ठीक है, जी
एजेंसी ने उनको अलाउ किया।
क्या?
जी ठीक है, रवि रवि कुछ जवाब देना चाहते हैं।
दूसरी बात, एक सेकेंड अमीश जी, मैं अमीश जी प्लीज, अमीश जी, अमीश जी प्लीज मुझे दो तीन बातें रख देने दीजिए, उसके बाद कहिए।
देखिए दे, देखिए
दूसरी
एक सेकेंड
देखिए
बात अमीश जी, अमीश जी
जी जी,
ये ये जो
प्लीज, अमीश,
एक सेकेंड रिबटल
ये जो मेरे
अमीश जी,
देना चाहते हैं रवि। रवि देखिए,
ये जो मेरे मित्र बताना
हाँ,
डिबेट का महत्व यह है कि
चाह रहे हैं,
अरे
रिबटल हो जाए,
मेरा
अमीश जी रिबटल पहले सवाल तो सुन लो, रिबटल किस चीज का देंगे?
50 सेकंड का रिबटल ले लेते हैं।
मैं, मैं देता हूं पचास सेकंड में आपको रिबटल, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं देता हूं आपको।
रिबटल लेने के लिए पहले सुन तो लो सवाल क्या है। दूसरी बात,
देखिए,
ए, एक
हाँ आप रिबटल
ये जो मित्र बता
एक
कीजिए पर अपने समय पर कीजिए।
रहे हैं,
एक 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 सेकंड,
अमीश जी प्लीज, अमीश जी इस प्रकार से
मैं इनसे पूछना चाहता हूं
एक सेकंड, शहजाद
मत करवाइए।
कि देश के
शहजाद को 15 सेकंड दे दीजिए।
अमीश जी कृपया,
प्रधानमंत्री जो अभी
Allow
I request
अभी
15
you Amish.
500 crore रुपए का घर बनवाने वाले हैं, उसका 90
second to Shehzad Poonawalla, allow 15 second to Shehzad Poonawalla. Okay,
हाँ अमीश जी,
करोड़ में रिनोवेशन क्यों कर रहे हैं?
अच्छा
देश के सांसद।
हाँ Amish ji please, Amish ji I request you, कृपया करके थोड़ा सा जानकारी जानकारी बड़े ऐसे व्यूअर्स के लिए डिबेट होने दीजिए ताकि ऐसे तूतू में मैं ना हो।
अच्छा, Shehzad Shehzad शहजाद
मैं 20 सेकंड में समाप्त कर रहा हूं। डीयूएसी ने, DUAC Delhi urban art जो कमीशन है उन्होंने इस पे रेड फ्लैग किया था, उसके बावजूद उन्होंने कैसे किया? तीसरी बात, पीडब्ल्यूडी किसी को भी एक करोड़ कंसल्टेंसी का दे, इसका कौन सा प्रावधान है मुझे बता दीजिए। और चौथी बात, पीडब्ल्यूडी ने किस प्रकार से प्रोक्योरिंग की, मतलब मार्बल के छह करोड़, तो क्या टेंडर हुआ था, सैंक्शन हुआ था, या बिना केजरीवाल के सैंक्शन के छह करोड़ का मार्बल लगा दिया था? इसके मुझे तथ्यात्मक जानकारी आप दीजिए, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि जैसे सीडब्ल्यूजी स्कैम हुआ, दो सौ का रोल चार हजार रुपए में बिका, वो ऐसा स्कैम तो नहीं है। ये जानकारी लेना बहुत जरूरी है।
ओके रवि रवि रवि, क्या इसके लिए ये जो छह करोड़ रुपए का मार्बल बनाया मंगवाया, क्या इसके लिए कोई पॉलिसी अपनाई गई थी? क्योंकि आ, आप तो सामान्य लोगों की बात करते थे, लेकिन सामान्य क्या है, ये तो खास लोग भी पैंतालीस करोड़ नहीं खर्च करते अपने घरों पे भैया। It is a huge amount, और वो भी कोविड के काल के अंदर जब लोग त्राहिमाम कर रहे थे।
अमीश जी, अमीश जी, मेरा यही कहना है कि मेरा ये अमीश जी, मेरा ये कहना है कि ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये भाजपा के बनाए हुए डॉक्यूमेंट्स हैं, ये इनके आईटी सेल के मैन्युफैक्चर किए हुए डॉक्यूमेंट्स हैं। अगर ऐसा कुछ है तो जो चीफ इंजीनियर है उससे सवाल पूछे जाने चाहिए, केजरीवाल से सवाल पूछने का क्या मतलब है भाई? जो चीफ इंजीनियर है, जिसने अप्रूव किया है, जिसने सारे एस्टिमेट बनाए हैं, जिसने बिल्स पास किए हैं, सवाल उससे पूछा जाना चाहिए।
मतलब अब उसको उसको जेल की हवा करवाना चाहते हैं आप लोग। अब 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 चीफ इंजीनियर की बारी है जी। ओके शहजाद,
इसमें arvind kejriwal की क्या गलती है? वो एक मुख्यमंत्री है,
हाँ हाँ
अमीश,
उन्हें घर दिया गया,
हाँ, उनके घर पे
अमीश,
वो रह रहे हैं, वो उनकी पर्सनल
पैंतालीस करोड़ खर्च हो
अमीश जी,
प्रॉपर्टी नहीं है, वो उनके नाम पे रजिस्टर्ड नहीं है, जो
रहे हैं, अरविंद जी की कोई गलती नहीं है, गलती चीफ इंजीनियर की है।
अमीश जी,
मुख्यमंत्री बनेगा वो आके
बहुत बढ़िया जी जी,
हाँ
रहेगा।
okay, let let me get a view, let me get a view.
Amish ji, Amish ji, हाँ हाँ अमीश जी, अभी अभी रवि श्रीवास्तव ने कहा कि ये फर्जी डॉक्यूमेंट है, मतलब कि कोई खर्चा नहीं हुआ है।
Okay Shahzad,
तो आज तो sanjay singh ने कम से कम माना है तीस करोड़ का खर्चा हुआ है। तो मेरा अधिकृत तौर पे सवाल है कि अगर तीस करोड़ का खर्चा हुआ है, ये sanjay singh भी मान रहे हैं, परंतु कोई ऐसी बात नहीं है और ये सारे फर्जी कागज है, तो वो तीस करोड़ कहां खर्च हुए हैं?
मैं डॉक्यूमेंट फर्जी बता रहा हूं, मैं खर्चे की बात नहीं कर रहा हूं श्रीमान जी। ये डॉक्यूमेंट भाजपा के दिए हुए हैं, पहले आप ये मानिए ये आपने दिए हैं कि नहीं दिए?
अमीश जी कृपया करके बीच में बोलना जरूरी है क्या? अमीश जी क्या बीच में बोलना जरूरी है?
आप पहले हाँ या ना में जवाब दीजिए कि आपने दिए कि नहीं दिए।
क्या एक पैनलिस्ट को सम्मानित रूप से अपनी बात रखने का मौका नहीं मिलेगा आपके शो पे?
नहीं, आप ये हाँ में ना में जवाब दीजिए कि आपने दिए हैं या नहीं दिए, क्योंकि ये ये बात न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है।
यार अमीश जी, ऐसे डिबेट कैसे हो सकती, कैसे दर्शकों को समझे? भाई अमीश जी आप तय कीजिए फॉर्मेट क्या हो डिबेट का, क्या एक एक के बीच में बोलना है या अपनी अपनी बात अपनी अपनी बारी में रखना है?
अमीश जी, आप ये तय कीजिए कि जो खबर अखबार में
प्लीज अमीश जी एक बार क्लैरिफाई करवा दो।
ए, अपने एक एक
है वो सच है
अमीश जी I request
व्यक्ति
या नहीं है।
you.
अपनी अपनी बात रखते जाए। शुभराष्ट्रा, मैं आपसे जानना चाहता हूं, आपको यह सामान्य बात लगती है? आपको सामान्य बात लगती है पैंतालीस करोड़ रुपए घर पे खर्च हो जाना सामान्य बात है?